हेलो दोस्तों, Dhanashri Academy से मैं Nimish Sir आपका स्वागत करता हूं। Dhanashri Academy के चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को Subscribe कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ताकि मैं जब भी लाइव आऊँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कि बजट से बजट तक कितना बाज़ार उछला है, क्या-क्या प्रॉफिट, किस कौन से शेयर बढ़े घटे, वो सारी चीज़ें आज मैं यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। आज है 1 फरवरी 2024 और ये बजट से लेके पिछले बजट तक क्या-क्या हुआ बाज़ार में, कैसे हुआ, वो सारी बातें हम करने वाले हैं। तो लास्ट और आखिरी तक बने रहे। मैं बहुत सारे शेयर्स के बारे में भी बात करूंगा जो इस बजट तक कितना कमा के दिए हैं या नेगेटिव रिटर्न दिए हैं, वो भी हम देखने वाले हैं। तो गाइस आइए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो बजट टू बजट बात करें तो शेयर बाज़ार ने जोरदार प्रदर्शन किया। आप सभी को मालूम है कि पिछले साल से ये साल हम कंटिन्यूसली भाग रहे थे, बीच में थोड़ा करेक्शन भी आया दो तीन बार, बट फिर वापस हम जो है वो ऊपर की दिशा में ही कारोबार करने लगे। सो ये बाज़ार ये साल में बहुत शानदार रहा, यानी कि पिछले बजट से लेके इस बजट तक बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया है। अभी हम बात करेंगे गाइस 21 जनवरी 2023 से लेके 30 जनवरी 2024, यानी कि कल के दिन तक की बात करेंगे, एक साल पिछली। तो इसके बीच में बाज़ार ने 23 फीसदी निफ्टी ने रिटर्न दिया है और बैंक निफ्टी ने ग्यारह दशमलव सात फीसदी का बम्पर रिटर्न दिया है। सो निफ्टी ने ज़्यादा दिया है क्योंकि निफ्टी के stock अच्छे खासे भागे हैं, बैंक निफ्टी के बैंकिंग क्षेत्र में शायद उतनी ज़्यादा मूवमेंट नहीं आई है। बट अगर निफ्टी की बात करें तो ये तेईस फीसदी से ज़्यादा रिटर्न दिया हुआ है। सेक्टर्स के लिहाज से हम बात करें तो निफ्टी रियल्टी इंडेक्स है जो बहुत ही भागा है और 104 फीसदी के आसपास रिटर्न दिया। अब सभी को मालूम है डीएलएफ और जो रियल्टी क्षेत्र के शेयर है वो अच्छे खासे इस साल भाग गए, यानी कि पिछले बजट से ये बजट तक अच्छे खासे भाग गए। इसके अलावा यदि हम बात करें तो निफ्टी एनर्जी पचपन पॉइंट चार दशमलव भागा, यानी कि पचपन परसेंट के लगभग एनर्जी इंडेक्स भी भागा है। सो इंडियन एनर्जी में भी काफ़ी अच्छे stock की मूवमेंट देखी गई है। उसके अलावा निफ्टी ऑटो है बयालीस दशमलव चार परसेंट भागा। सो ऑटो में भी ये साल में बहुत अच्छी मूवमेंट रही है, जो साल बजट से बजट का देखे तो अच्छी खासी मूवमेंट ऑटो में भी देखी गई है। उसी तरह निफ्टी फार्मा तैंतालीस परसेंट के रिटर्न के साथ है, उसमें भी काफ़ी stock भागे, ग्लेनमार्क हो या औरबिंदो हो, अच्छे अच्छे stock फार्मा में भी भागे हुए हैं। आईटी की बात करें तो टीसीएस, इन्फी, विप्रो ऐसे सारे stock मिला के bank sorry Nifty IT index में तेईस दशमलव सात परसेंट भाग चुका है पिछले एक साल में।
एफएमसीजी की बात करें तो चौबीस दशमलव तीन परसेंट भाग चुका है। इसमें भी अच्छे खासे शेयर्स भागे हैं, चाहे डाबर हो, मैरिको हो, एच हो। तो ज़्यादा मूवमेंट नहीं, बट थोड़ी थोड़ी मूवमेंट आकर ये एफएमसीजी में भी अच्छे खासी मूव हुई है इंडेक्स में। और निफ्टी मेटल इंडेक्स बाईस दशमलव तीन का, तीन परसेंट का तगड़ा रिटर्न दिया है। तो ये सारे इंडेक्स है जिसमें अच्छी खासी मूवमेंट आई है। अभी हम बात करेंगे गाइस कि पिछले एक साल में, यानी कि पिछले बजट से ये बजट में टॉप गेनर्स कौन-कौन रहे जिसने एकदम ज़बरदस्त मुनाफा कराया। सो निफ्टी के बात कर रहे हैं हम। निफ्टी के 50 टॉप गेनर्स की बात करें तो बजाज ऑटो ज़बरदस्त भागा, निन्यानवे दशमलव तीन परसेंट भागा है। अडानी पोर्ट्स छियानवे दशमलव चार, अडानी तो कमाल कर दिया, बहुत नीचे लेवल से ये भागा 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 और भागते ही रहा। बजाज ऑटो का भी वही हाल रहा। साथ में एनटीपीसी ने अट्ठासी दशमलव दो पॉइंट दो परसेंट भागे। टाटा मोटर्स ये भी भागा, अट्ठासी दशमलव एक परसेंट भागा है। सो टाटा मोटर में भी अच्छी बढ़त देखी गई इस साल में। कोल इंडिया बयासी दशमलव एक परसेंट का रिटर्न दिया है। वहीं यूपीएल ने अट्ठाईस दशमलव दो परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया। सो यूपीएल ऐसा stock है जिसने नेगेटिव रिटर्न दिया है। अभी बैंक निफ्टी के टॉप गेनर्स की बात करेगा इस तो पीएनबी ने एक सौ एक दशमलव नौ परसेंट का रिटर्न दिया। सो पीएनबी अच्छा खासा भाग गया। आईडीएफसी बैंक ने तियालीस दशमलव पाँच परसेंट भागा है। इंडसइंड इंडसइंड बैंक ने इकतालीस दशमलव सात परसेंट का रिटर्न दिया है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने चा-, चालीस दशमलव आठ पॉइंट का रिटर्न दिया हुआ, आठ परसेंट का, चालीस दशमलव आठ परसेंट का रिटर्न दिया है। और एक्सिस बैंक में इक्कीस दशमलव पाँच परसेंट का उछाल आया है। उसी तरह से बात करें तो एचडीएफसी बैंक निफ्टी के टॉप लूज़र है। सो एचडीएफसी बैंक के बार लूज़र रहे। एचडीएफसी बैंक ने नौ दशमलव छः परसेंट और बंधन बैंक ने आठ दशमलव दो परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। सो बंधन बैंक और एचडीएफसी बैंक नेगेटिव रही है। इसके अलावा हम बात करें अलग-अलग इंडेक्स की, हम बात करें गाइस यहाँ पर तो अलग-अलग इंडेक्स के टॉप गेनर कौन रहे, तो निफ्टी रियल्टी में प्रेस्टीज टॉप गेनर है, इसने एक सौ सत्तासी दशमलव एक परसेंट का रिटर्न दिया है। उसी तरह से निफ्टी ऑटो में Bajaj auto top pop top performer रहा है गाइस। आप सभी को पता है कि बजाज ऑटो जिस रफ्तार से भागा है, ज़बरदस्त भागा है और हंड्रेड परसेंट फीसदी का रिटर्न दिया है बजाज ऑटो ने। उसके बाद में बात करें निफ्टी मेटल्स में तो वेल्सपन कॉर्प ने एक सौ परसेंट का सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया यहाँ पर। निफ्टी फार्मा की बात करें तो अरबिंदो फार्मा ने एक परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है गाइस। तो आपने देखा, मैंने सारे stock बताए आपको, तो बजट से बजट देखे तो 23 परसेंट बाजार भाग चुका है। क्या आपने इस रैली में पार्टिसिपेट किया है? आपने कौन से stock लिए थे, उसका क्या हुआ, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और आगे बढ़ने से पहले एक डिस्क्लेमर दे दूं कि यहाँ पर जो भी बातें कर रहे हैं वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से बातें कर रहे हैं, कोई भी बाई सेल होल्ड की सलाह नहीं दे रहे। तो कोई भी ट्रेड लेने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह मशवरा ज़रूर करें और फिर आगे बढ़े। तो यही खबर थी गाइस। यदि आप शेयर बाज़ार सीखना चाहते हैं तो आइए Dhanashri Academy में, जहाँ पे ऑनलाइन ऑफलाइन कोर्स सिखाते हैं, तो आइए सीखिए, समझिए, प्रैक्टिस कीजिए और बाज़ार में आगे बढ़िए। तो आज के लिए इतना ही, फिर नए वीडियो में मिलेंगे guys. Thank you very much.
Dhanashri Academy, your money, your dreams, our training. Join our courses to learn stock, commodities, derivative market. Log on to www.dhanashriacademy.com. Thank you for watching this video.